Hello students, most welcome आपकी अपनी YP Computer Classes की टू क्रिएटिव लर्निंग में। आज हम डिस्कस करने वाले हैं part 4, okay, C plus plus practicals का, HSC class 12 के जो C plus plus practicals हैं उसका। ओके, तो यहाँ पर पार्ट 1, पार्ट 2, पार्ट 3 मैं अपलोड कर चुका हूँ। पार्ट और वो पार्ट 1 2 3 में मैं 7 क्वेश्चंस एक्सप्लेन कर चुका हूँ। तो यहाँ पर एक्सपेरिमेंट 8 आएगा एंड उसके बाद virtual function and use of file handling. Again हम 3 प्रोग्राम्स यहाँ पर एक्सप्लेन करने वाले हैं। एंड पार्ट 1 में हमने ये स्वैपिंग किया था, उसके बाद अगेन स्वैपिंग किया था दूसरे तरीके से, मतलब यूजिंग पॉइंटर, और उसके बाद reverse string and reverse string in the same string, okay, and binary search हमारा हो गया है, बबल सॉर्ट हो गया है। एंड पार्ट 3 में हमारे पास कंस्ट्रक्टर, class and object का कॉन्सेप्ट हो गया है, okay, and means class and object से रिलेटेड, कंस्ट्रक्टर डिस्ट्रक्टर से रिलेटेड हम कर चुके हैं। 7 एप्लीकेशंस हमारे हो गए हैं। अगर आपने नहीं किया है, डायरेक्टली आप इस वीडियो पर आ गए हो तो उन्हें आप देखिए। अभी स्टार्ट करते हैं इम्प्लीमेंटिंग inheritance. ओके, तो सबसे पहले थोड़ा सा inheritance के बारे में पता होना चाहिए। अभी तक आप एक क्लास बना रहे थे, अब आप एक क्लास नहीं बनाओगे, 2 क्लासेस बनाओगे। ये नॉर्मल जैसे बायोलॉजी में हम पढ़ते हैं पेरेंट एंड चाइल्ड का जो रिलेशनशिप होता है उसी टाइप से रहता है। तो यहाँ पर भी अगर हम नोटिस करेंगे तो एक क्लास हमारा स्टूडेंट है। मैं यहाँ पर थोड़ा समझाने के पर्पज़ से एक स्टूडेंट ये बना लेते हैं, और दूसरा जो क्लास है टेस्ट, ये चाइल्ड क्लास हो जाएगा, है ना। ये चाइल्ड है और ये पेरेंट क्लास है। ओके, एंड तो यहाँ पर हम बस ज़्यादा टेंशन वाला पार्ट नहीं है इसमें। देखो एक यहाँ पर प्रोटेक्टेड कीवर्ड है और एक हमने पढ़ा था प्राइवेट कीवर्ड के बारे में, प्राइवेट कीवर्ड के बारे में पढ़ा था हमने, और एक है पब्लिक कीवर्ड। तो यहाँ पर 3 कीवर्ड्स हो गए। अगर आप प्राइवेट लगा देते हो तो आप अपनी ऑन क्लास में यूज़ कर सकते हो और उसकी जो चाइल्ड क्लास है उसमें भी यूज़ नहीं कर सकते हो। इसलिए हमने क्या किया, इसे प्रोटेक्टेड बनाया। लेकिन अगर मैं पब्लिक बनाता हूँ तो चाइल्ड क्लास में तो यूज़ होगा ही, अनरिलेटेड क्लासेस में यूज़ होगा, मतलब वो सभी जगह यूज़ होता है पब्लिक। तो नॉर्मली फंक्शंस को तो हम पब्लिक बनाकर रखते हैं क्योंकि हम चाइल्ड क्लास में भी यूज़ करना है, अनरिलेटेड क्लास में भी यूज़ करना है, इस वजह से। बट प्रोटेक्टेड रेस्ट्रिक्टेड है ओनली चाइल्ड के लिए। अगर आप प्रोटेक्टेड कीवर्ड यूज़ कर रहे हो तो केवल चाइल्ड क्लास में आप उसके डेटा मेंबर्स को यूज़ कर सकते हो। जैसे R N O, R N O जो है यहाँ पर जो चाइल्ड क्लास है टेस्ट उसमें यूज़ हो जाएगा। तो यहाँ पर एक चीज़ याद रखनी है, अभी नॉर्मली स्लोली स्लोली करते हैं। हमने एक क्लास बनाया, उसमें प्रोटेक्टेड एक वेरिएबल क्रिएट किया, फिर पब्लिक में गेट रोल नंबर नाम से एक फंक्शन बनाया जिसमें रोल नंबर इनपुट कर लिया, फिर डिस रोल नंबर हमने किया और उसमें डिस्प्ले रोल नंबर हो गया। डिस रोल नंबर का मतलब डिस्प्ले रोल नंबर। तो ये तो नॉर्मल एप्लीकेशन हो गई, इधर तो कोई inheritance का लेना देना नहीं है, राइट। अब अगेन हमने एक और क्लास बनाया और उसे हमने रिलेट कर दिया पब्लिक स्टूडेंट, ओके, कि अब जब जैसे एक तरह से आ, हम किसी बच्चे को एडॉप्ट करते तो कुछ डॉक्यूमेंटेशन होता है, तो एक तरह से ये डॉक्यूमेंटेशन हो गया है ना, कि जो स्टूडेंट है वो टेस्ट से कनेक्ट हो गया एज अ पब्लिकली। यहाँ पर प्राइवेट भी हो सकता है, प्रोटेक्टेड भी हो सकता है, ओके। बट आपके सिलेबस में इतना ज़्यादा नहीं है कि पब्लिक से क्या होगा, प्रोटेक्टेड से क्या होगा, प्राइवेट से क्या होगा, ओके। तो यहाँ पर बस आपको एक चीज़ याद रखनी है कि जो राइट हैंड साइड में होता है, जो राइट हैंड साइड में होता है वो पेरेंट है, और जो लेफ्ट हैंड साइड में होता है वो आपका चाइल्ड क्लास है, ओके। एंड कॉलन साइन से हम इसे कनेक्ट करते हैं inheritance को। थोड़ा सा थियोरी, थियोरी में काम आ सकता है। अगेन हमने सेम चीज़ किया, दो वेरिएबल लिए, उसमें गेट मार्क्स, दोनों में मार्क्स एंटर किए, और फिर डिस्प्ले डिस मार्क्स का हमने यहाँ पर फंक्शन बनाया है जो कि हम दूसरे पेज में इसका डेफिनेशन लिखेंगे। यहाँ पर डिस मार्क्स का हम यहाँ पर डेफिनेशन लिख रहे हैं, लेकिन अगर आप नोटिस करोगे ये नई चीज़ क्या आ गई, टेस्ट डबल कॉलन। तो नॉर्मली आपको class and object का थोड़ा सा मीनिंग पता होना चाहिए कि जब आप क्लास के अंदर ही फंक्शन बनाते हो तब तो उसे रिलेट करने की ज़रूरत नहीं होती, लेकिन क्लास तो यहाँ पर बंद हो चुका है। अगर आप नोटिस करोगे यहाँ पर हमारा क्लास बंद हो गया है। तो जब हमें ये फंक्शन का डेफिनेशन लिखना है तो हमें क्लास के नाम से रिलेट करना पड़ता है, ओके। आ, इसे स्कोप रिजोल्यूशन ऑपरेटर बोलते हैं। ये जो ऑपरेटर है ये स्कोप रिजोल्यूशन ऑपरेटर है, इसे हमें रिलेट करना पड़ता है क्लास के नाम से। पहले क्लास का नाम आएगा, फिर डबल कॉलन आएगा और फिर फंक्शन का नाम आएगा। ये हम उस क्लास के बाहर हैं, ये मान के चलो। फिर हमने एक और क्लास बनाया, अब देखो ये रिलेटेड क्लास नहीं है, राइट, तो ये नॉर्मल क्लास है। एंड देन फिर हमने क्या किया, तो अभी देखा जाए तो जो रिलेशन था वो स्टूडेंट एंड मार्क्स का मतलब टेस्ट का था। फिर स्पोर्ट्स क्लास आया और रिजल्ट क्लास आया, एंड इसे हमने कनेक्ट कर दिया किससे, टेस्ट एंड स्पोर्ट्स से कनेक्ट कर दिया। um, इसका मतलब यहाँ पर ये पेरेंट क्लास हो गए टेस्ट एंड स्पोर्ट्स, और इससे हमारा एक चाइल्ड क्लास आया रिजल्ट। मीन्स स्टूडेंट से टेस्ट आया और टेस्ट एंड स्पोर्ट्स से हमारा रिजल्ट क्लास बना। तो इस टाइप का यहाँ पर ये inheritance हम यहाँ क्रिएट कर रहे हैं। और फिर हम अब देखो, अगर मैंने इसका ऑब्जेक्ट बनाया, इस ऑब्जेक्ट से मैं इन दोनों को तो एक्सेस कर ही सकता हूँ, और साथ में यहाँ से ये ग्रांट पेरेंट हो गया, रिजल्ट के लिए ये ग्रांट पेरेंट हो गया। तो इस टाइप से inheritance को समझना है। ये देखो तभी समझ में आएगा जब inheritance का, अगर आप inheritance फर्स्ट टाइम कर रहे हो तो मेरी बातें नहीं समझ में आएंगी, ये कंफर्म है। पहले इसका थोड़ा बेसिक लेवल करना पड़ेगा तब समझ में आएगा। ओके, ये चीज़ ध्यान में रखना। तो जस्ट प्रैक्टिकल्स के लिए मैं जल्दी जल्दी ये करवा रहा हूँ। देन फिर हमने यहाँ स्पोर्ट्स में भी स्पोर्ट्स के जो मार्क्स हैं, वेटेज है, वो इनपुट कर लिया, फिर डिस्प्ले कर लिया। उसके बाद हमने रिजल्ट क्लास बनाया और उसे दो पेरेंट से अटैच कर दिया, है ना। तो यहाँ पर जब दो पेरेंट से अटैच करते हैं उसे बोलते हैं मल्टीपल inheritance. ये मल्टीपल inheritance है, ओके। और स्टूडेंट टेस्ट और रिजल्ट ऐसे अगर जाएंगे तो मल्टी लेवल inheritance है। तो अलग अलग टाइप की inheritance होती हैं। यहाँ पर अगेन देखो क्लास में यहाँ बंद कर रहा हूँ, तो अगेन क्लास बंद हो गया, तो डिस्प्ले फंक्शन को एक्सेस करने के लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, रिजल्ट डबल कॉलन साइन देना पड़ेगा। और फिर मैं यहाँ पर S one plus S two plus W, अब आप नोटिस करोगे डब्लू तो किसका मेंबर है, स्पोर्ट्स का है, और एस वन एस टू किसका है, टेस्ट का है। S one S two test में थे, राइट। तो यहाँ पर ये रिलेशनशिप है, इसलिए आप टेस्ट और स्पोर्ट्स से डेटा ले पा रहे हो। आप ये लाइन हटा दो, अगर आप ये लाइन हटा दोगे तो आपका इस लाइन में एरर आ जाएगा, आप उसे वैल्यू को नहीं ले सकते हो। फिर हमने यहाँ पर डिस्प्ले आर एन ओ प्रिंट किया है। फिर यहाँ से मतलब फंक्शंस की कॉलिंग है, यहाँ से आपका डिस आर एन ओ कॉल हो जाएगा एंड डिस मार्क्स कॉल हो जाएगा और डिस स्पोर्ट्स कॉल हो जाएगा। तो यहाँ से तीनों कॉल हो जाएंगे और जो जो यहाँ पर डिस्प्ले किया है वो डिस्प्ले हो जाएगा और यहाँ टोटल सम आपका डिस्प्ले हो जाएगा। यहाँ से जो भी हम ऑब्जेक्ट बनाते हैं वो लास्ट क्लास का बनाते हैं। ऑब्जेक्ट बनाया रिजल्ट एस टी यू डी, यहाँ से गेट मार्क्स पर हम आएंगे, सीधा गेट मार्क्स कहाँ गया, ये सीधा पेरेंट क्लास में जाएगा, है ना, इसका जो पेरेंट क्लास था। और यहाँ से यहाँ गेट आर एन ओ पर जाएगा, फिर गेट मार्क्स पर जाएगा, फिर गेट स्पोर्ट्स पर जाएगा और फिर गेट डिस्प्ले पर जाएगा। ओके, तो ये सभी लिंक हैं, इसलिए उसके पेरेंट क्लास के फंक्शंस भी कॉल हो जाएंगे। एंड जब आप इसे एग्जीक्यूट करोगे तो सबसे पहले मैसेज आएगा एंटर रोल नंबर, तो रोल नंबर हमने एंटर कर दिया। फिर मैसेज आएगा enter marks of two subjects, तो 89 हमने एंटर कर दिया। और फिर एटी नाइन और नाइन्टी एट, क्योंकि टू सब्जेक्ट के मार्क्स हैं, फिर स्पोर्ट्स के मार्क्स पूछा जाएगा और फिर ये प्यारा सा रिजल्ट डिस्प्ले हो जाएगा आपका। ओके, ये है inheritance. तो ये inheritance एक रिवीजन टाइप है और प्रैक्टिकल्स के लिए है, थियोरी में तो कोड आता नहीं है, तो थोड़ा सा अगर inheritance आपको आता है पहले से तो ही समझ में आएगा, ये प्रिकॉशन है, ये समझो, है ना। तो अब आ जाते हैं virtual function. ये virtual function का अगर मुझे Practical करना है तो कैसे करेंगे, तो जैसे अभी हमने inheritance समझा वैसे ही है। यहाँ पर क्लास पर्सन है, फिर क्लास स्टूडेंट है, छोटी-छोटी दो क्लासेस बनाए। अभी आप मुझे बता सकते हो कि जो स्टूडेंट है वो क्या है और पर्सन जो है वो क्या है। तो पर्सन हमारा यहाँ पर पेरेंट क्लास हो गया और जो स्टूडेंट है ये डेराइव्ड क्लास या फिर चाइल्ड क्लास बोल सकते हैं, ओके, या फिर डेराइव्ड, या फिर यहाँ पर हम बोल सकते हैं, अम, बेस क्लास। और ओनली सिंगल कॉलन से हमें अटैच करना होता है, राइट। तो अब देखो यहाँ पर क्या किया है हमने, पेरेंट के अंदर एक ऐसा फंक्शन बनाया है जिसमें वर्चुअल कीवर्ड लगा दिया। अब इस वर्चुअल कीवर्ड से होगा क्या वो हमें समझना है। मेन फंक्शन के अंदर जो हमने देखो जनरली मैंने अभी अभी आपको एक चीज़ बताया था इम्प्लीमेंटिंग inheritance में कि हम जो ऑब्जेक्ट बनाते हैं वो किसका बनाते हैं। सपोज यहाँ पर पर्सन है और है स्टूडेंट, तो ऑब्जेक्ट बनाएंगे हम स्टूडेंट का और उसी से हम इसे कॉल करेंगे और इसे कॉल करेंगे। लेकिन अगर आप नोटिस करोगे यहाँ पर हम पेरेंट का, अम, ये बना रहे हैं, ऑब्जेक्ट बना रहे हैं। तो जब आप पेरेंट का ऑब्जेक्ट बनाओगे वो भी पॉइंटर बनाओगे, एस्ट्रिक आ गया, अगर किसी भी वेरिएबल से पहले एस्ट्रिक आ गया तो वो पॉइंटर वेरिएबल बन जाता है या पॉइंटर ऑब्जेक्ट। तो यहाँ पर हमने पॉइंटर ये बनाया और एक हमने नॉर्मल ऑब्जेक्ट बनाया, ठीक है। फिर हमने क्या किया, नॉर्मल का एड्रेस हमने पी के अंदर स्टोर कर दिया, ठीक है, मतलब इस एड्रेस के अंदर स्टोर कर दिया। उस, और उसके बाद देखो जब भी पॉइंटर का केस आता है ना और कॉल करते तो डॉट ऑपरेटर हेल्प नहीं करता, मतलब यहाँ पर पी डॉट प्रिंट नहीं कर सकते हो कॉलिंग के लिए, क्योंकि यहाँ ऑब्जेक्ट, अ, पॉइंटर है। तो पॉइंटर में हमेशा एरो साइन यूज़ होता है, और एरो कैसे बनाएंगे, डैश करना है और ग्रेटर देन साइन बनाना है, <laughs> नहीं तो आप कीबोर्ड में ढूंढते रहोगे मिलेगा नहीं। तो यहाँ से ये प्रिंट फंक्शन कॉल हो जाएगा एंड तो यहाँ से हमारा ये वाला प्रिंट फंक्शन कॉल होगा क्योंकि पर्सन का है। फिर हमने स्टूडेंट का ऑब्जेक्ट बनाया और उसको, अ, पी को मेमोरी दिया एंड फिर हमने प्रिंट फंक्शन कॉल किया। तो अब प्रिंट फंक्शन कॉल होगा आपका ये वाला, इसीलिए पहला जो मैसेज आ रहा है वो बॉब वाला आ रहा है जिसमें हमने ये बॉब डिस्प्ले किया है एंड यहाँ पर हमने टॉम डिस्प्ले किया है इसलिए यहाँ पर टॉम आ रहा है। तो यहाँ ये मैजिक हुआ कैसे वो समझना है।
अगर आप नोटिस करोगे कि यहाँ पर जो मेमोरी पी के अंदर गया है वो पर्सन का गया है, तो पर्सन वाला कॉल हो गया। एंड यहाँ पर स्टूडेंट का ऑब्जेक्ट बनाया तो स्टूडेंट का जो मेमोरी है वो पी के अंदर, मतलब पेरेंट, मतलब पेरेंट आपका पेरेंट का भी कॉल कर रहा है और पेरेंट जो है स्टूडेंट का भी कॉल कर रहा है, मतलब दोनों का कॉल कर रहा है। तो ये तभी पॉसिबल है जब आप virtual function बनाते हो। अगर आप virtual function नहीं बनाओगे, यहाँ से कीवर्ड ऐड मतलब रिमूव कर दोगे तो ये काम नहीं करेगा। अगर आपने virtual function रिमूव कर दिया तो फिर एक ही तरीका है, आपको फिर स्टूडेंट का ऑब्जेक्ट बनाना पड़ेगा, मतलब चाइल्ड से हेल्प लेनी पड़ेगी। स्टूडेंट एस वन, फिर स्टूडेंट एस वन जब आप कॉल करोगे तो ये कॉल हो जाएगा, और फिर ऊपर वाले को कॉल करने के लिए आपको क्लास का नाम का सहारा लेना पड़ेगा। तो देखो वही है कि हमारे पास डिफरेंट डिफरेंट वेज दे दिए हैं। अब जो भी आप प्रोजेक्ट बनाओगे उसमें जो भी आपको लगेगा, पेरेंट के थ्रू जाना है तो पेरेंट के थ्रू जा सकते हो, स्टूडेंट के थ्रू जाना है तो स्टूडेंट के थ्रू जा सकते हो। ओके, एंड यहाँ पर मैं एक चीज़ और बता दूँ कि यहाँ फंक्शन का नाम सेम है। जब फंक्शन का नाम सेम होता है तो दो कॉन्सेप्ट आते हैं, function overloading and function overriding, overriding and overloading. तो यहाँ पर फंक्शन ओवरलोडिंग है या ओवरराइडिंग है, तो यहाँ फंक्शन ओवरराइडिंग है। जब अलग अलग क्लासेस में ये होता है तो ओवरराइडिंग होता है, एंड ओवरलोडिंग कब होता है, जब एक ही क्लास के अंदर सेम नाम की फंक्शन हो गए तो ओवरलोडिंग होता है। बस ये सिंपली ओवरलोडिंग एंड ओवरराइडिंग हो गया। तो यहाँ पर दो प्रोग्राम्स हमारे कंप्लीट हो गए। अब यूज़ ऑफ file handling, बस यही है कि ये जो मैं प्रैक्टिकल्स के लिए बना रहा हूँ तो मैं ये एज्यूम करते हुए चल रहा हूँ कि थोड़ा सा आपको प्रैक्टिकल्स आते हैं, नहीं आता है तो बिल्कुल नहीं समझ में आएगा, बट फिर भी मैं ट्राई करूँगा कि थोड़ा बेसिक से चलें। file handling में एक्चुअली क्या होता है पहले तो ये समझना पड़ेगा कि जो आप डेटा एंटर करते हो वो डेटा फाइल के अंदर चला जाता है, मतलब एक टेक्स्ट फाइल होती है। एक फाइल आप यहाँ पर ये देख ही रहे हो डॉट सी पी पी जिसके अंदर ये पूरा कोड लिखा हुआ है, और एक फाइल क्या होता है कि यहाँ पर जो रिजल्ट आएगा वो किसी फाइल में शिफ्ट हो जाएगा, या किसी फाइल में है, टी एक्स टी फाइल है तो वहाँ से डेटा निकल कर आएगा। तो ये टेक्स्ट दो फाइलें हैं यहाँ पर, कैप डॉट टी एक्स टी मतलब कैपिटल डॉट टी एक्स टी और कंट्री डॉट टी एक्स टी। यहाँ पर ये जो दोनों डेटा हैं ऑलरेडी, हम क्या करेंगे इन फाइल्स में से डेटा निकाल कर लेके आएंगे। यूजिंग file handling क्या करते हैं, जो आउटपुट होता है वो फाइल के अंदर स्टोर कर सकते हैं और फाइल में जो स्टोर है वो हम डिस्प्ले कर सकते हैं। तो यहाँ पर सिंपली एक काम करना है कि यहाँ ऑलरेडी जो फाइल हैं उनमें से डेटा निकालना है और फिर यहाँ पर डिस्प्ले कर देना है। ये हमारा मतलब अभी इस क्वेश्चन का टास्क है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर हम, हम I F stream dot H head file लगाते हैं। तो एक तो ये हेड फाइल याद रखना है, फिर if stream and of stream.
ये दो हमारे पास क्या होते हैं, क्लासेस होते हैं। ऑफ स्ट्रीम इनपुट फाइल में इनपुट करने में हेल्प करता है, मीन्स राइट, राइट करने में हेल्प करता है। बट अभी इस क्वेश्चन में हम फाइल के अंदर डेटा इंसर्ट नहीं कर रहे, फाइल से डेटा निकाल रहे हैं। तो ये इंश्योर करना होगा कि ये फाइल आपके पास पहले से होनी चाहिए, अगर है तभी ये काम करेगा, अदरवाइज नहीं करेगा। तो हमने क्या किया, दो ऑब्जेक्ट्स बनाए इफ स्ट्रीम के, एंड uh, फिर एफ एन एम वन ट्वेंटी लिया, एफ एन एम टू मतलब फाइल वन और फाइल टू नेम, और S T R one S T R two. इसका डेटा इधर निकल कर आएगा और इसका डेटा इधर निकल कर आएगा। यहाँ पर फाइल नेम होंगे, मैं थोड़ा सा रिलेट करके बता देता हूँ कि ये वेरिएबल हमने क्यों लिए हैं। ये जो con dot T X T, cap dot T X T, ये कॉन डॉट टी एक्स टी के लिए ये है और कैप डॉट टी एक्स टी के लिए ये है, और ये जो डेटा निकल कर आएगा उनके लिए ये है, है ना। तो हमने क्या किया, सबसे पहले एंटर कंट्री नेम लिया, फिर एफ एन एम वन में डेटा एंटर कर लिया और फिर उसे ओपन किया, F country one dot open F N M. तो यहाँ पर हमने फाइल को क्या कर दिया, ओपन कर दिया। देन फिर हमने चेक किया क्या फाइल ओपन हुई है। अगर फाइल ओपन हुई है कंडीशन फॉल्स हो जाएगा, सीधा हम एल्स में जाएंगे। अगर फाइल ओपन है, अगर फाइल ओपन नहीं है तो कंट्री फाइल नॉट फाउंड ये मैसेज आ जाएगा। अब बात आती है फाइल ओपन हो गई, फिर एंटर कैपिटल, फिर हमें दूसरी फाइल भी ओपन करनी है, दूसरी फाइल का नाम ले लिया और उसे भी ओपन कर लिया। अब दोनों फाइल ओपन हो चुकी हैं और अगर ये भी फाइल ओपन हो गई है तो ये मैसेज नहीं आएगा, सीधा हम यहाँ आएंगे। अब यहाँ पर क्या किया है हमने, एक वाइल लूप लगाया है। ये फाइल रीडिंग का कॉन्सेप्ट है, जब भी आपको फाइल रीड करना है तो हमें ऐसा करना पड़ेगा, not F country dot E O F, ये फंक्शन लगाना। ई ओ एफ का मतलब होता है end of file, E O F का मतलब है एंड ऑफ फाइल। ये रुक जाएगा जब आप एंड पे पहुंच जाओगे, मतलब इंडिया ऑस्ट्रेलिया एंड आप एंड पर आ चुके हो, देन ये स्टॉप हो जाएगा ऑटोमेटिकली। अभी एंड ऑफ फाइल नहीं है, नॉट लगा हुआ है, तो एंड ऑफ फाइल नहीं है, कंडीशन ट्रू हो जाएगी, सीधा F country dot get line S T R one में डेटा आ जाएगा, फिर हम उसे प्रिंट कर देंगे। F cap dot get line S T R two के अंदर डेटा आ जाएगा और हम उसे प्रिंट कर देंगे। फिर ये दोबारा लूप चलेगा, मतलब इंडिया और दिल्ली प्रिंट हो जाएगा। उसके बाद दोबारा लूप चलेगा, फिर ऑस्ट्रेलिया एंड कैनबेरा प्रिंट हो जाएगा। एंड देन फिर तो कुछ है ही नहीं, कंडीशन फॉल्स हो जाएगी, एंड ऑफ फाइल पर पहुंच गए, ये बाहर आ जाएगा। उसके बाद दोनों फाइल्स को हमें क्लोज कर देना है। उसके बाद दोनों फाइल्स को हमें क्या करना है, क्लोज कर देना है। ओके, तो ये वर्किंग था यहाँ पर file handling का। तो सिंपली हमारी टी एक्स टी फाइल बनती है, इसमें टी एक्स टी फाइल में डेटा इंसर्ट करते हैं, उससे निकालते हैं। बस यही है कि ये सीरीज़ जो आप देख रहे हो पार्ट वन से लेकर part 4 तक, ये प्रैक्टिकल्स के लिए है। इसके लिए C++ की बेसिक नॉलेज होनी चाहिए, तो आपको C++ की मेरे बेसिक वीडियोस देखने पड़ेंगे स्टार्टिंग से। तो वहाँ पर मैंने बिल्कुल बिगनिंग से समझाया है, तो आपको पूरा समझ में आ जाएगा। ओके, और कोई भी प्रॉब्लम है आप मुझे कमेंट करके बताइए। HSC बोर्ड को अब मैंने अपने हाथों में ले लिया है और मैं काफ़ी वीडियोस अपलोड करने वाला हूँ HSC बोर्ड से related. So thank you so much, thank you.